प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप? आइए आपका हमारे इस YouTube channel online classes by S L JAT पर स्वागत है। विद्यार्थियों, आज की कक्षा में हम सॉल्व करेंगे कक्षा पांच विषय गणित प्रश्नावली एक संख्याएं, और इसमें सवाल नंबर एक से सवाल नंबर सात तक संपूर्ण हल हम आज की क्लास में करेंगे समझते हुए। आइए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, नीचे दी गई संख्याओं को शब्दों में लिखिए। ये अंकों में लिखी हुई संख्याएं हैं, इन्हें हमें शब्दों में लिखना है। पहला है, इसे हम पढ़ेंगे इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार चौबीस हजार छप्पन, तो इसे लिखेंगे बराबर चौबीस हजार छप्पन। दूसरा है, ये है चालीस हजार नौ, लिखेंगे चालीस हजार नौ। तीसरा, ये संख्या है निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे, निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे। चौथा है, यह संख्या है अस्सी हजार पांच सौ ग्यारह, अस्सी हजार पांच सौ ग्यारह। अगली यह संख्या है पांचवी सड़सठ हजार सात सौ पच्चीस, सड़सठ हजार सात सौ पच्चीस। तो ये हमारा पहला सवाल हुआ। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला है दूसरा सवाल, नीचे दी गई संख्याओं को विस्तारित रूप में लिखिए। इन संख्याओं को हमें विस्तारित रूप में लिखना है। पहला है बारह हजार तीन सौ बहत्तर, इसे लिखेंगे बराबर दस हजार, यहाँ दस हजार पर एक है तो इसे लिखेंगे दस हजार प्लस हजार पे दो है लिखेंगे दो हजार प्लस सैकड़ा पे तीन है लिखेंगे तीन सौ प्लस दहाई पे सात है लिखेंगे सत्तर प्लस इकाई पे दो है तो लिखेंगे दो। ये इसका विस्तारित रूप हुआ। दूसरा है तेईस हजार चार सौ चौंतीस, दस हजार पर दो है लिखेंगे बीस हजार प्लस एक हजार, हजार पर तीन है तो लिखेंगे तीन हजार प्लस सैकड़ा पे चार है, लिखेंगे चार सौ, प्लस दहाई पे तीन है, लिखेंगे तीस, प्लस इकाई पे चार है, लिखेंगे चार। अगला है तीसरा पैंतालीस हजार तीन सौ दो, दस हजार पर चार है, लिखेंगे चालीस हजार, प्लस हजार पे पाँच है, लिखेंगे पाँच हजार, प्लस सैकड़ा पे तीन है, लिखेंगे तीन सौ, प्लस दहाई पर शून्य है तो इसे हम शून्य शून्य इस प्रकार से लिख सकते हैं, प्लस इकाई पे दो है, लिखेंगे दो। ये इसका विस्तारित रूप हुआ। चौथा है पिचहत्तर हजार चार, दस हजार पे सात है, लिखेंगे सत्तर हजार, प्लस हजार पे पाँच है, लिखेंगे पाँच हजार, प्लस सैकड़ा पे जीरो है, लिखेंगे जीरो जीरो जीरो, प्लस दहाई पे जीरो है, लिखेंगे जीरो जीरो, प्लस इकाई पे चार है, लिखेंगे चार। अगला पांचवा अड़सठ हजार आठ सौ सतहत्तर, दस हजार पर छः है, लिखेंगे साठ हजार, प्लस हजार पे आठ है, लिखेंगे आठ हजार, प्लस सैकड़ा पे आठ है, लिखेंगे आठ सौ, प्लस दहाई पे सात है, लिखेंगे सत्तर, प्लस इकाई पर सात है, लिखेंगे सात। तो ये हमारा दूसरा सवाल हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल तीसरा, नीचे दी गई विस्तारित रूप को संख्या के रूप में लिखिए। अब यहाँ हमें नीचे दिए गए विस्तारित रूप को संख्या के रूप में लिखना है। पहला है चालीस हजार प्लस पांच हजार प्लस सात सौ प्लस सत्तर प्लस दो, तो बराबर होगा यह पैंतालीस हजार सात सौ बहत्तर। दूसरा है साठ हजार plus zero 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 plus zero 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 plus बीस प्लस छः, ये होगा साठ हजार छब्बीस। तीसरा तीस हजार प्लस नौ हजार प्लस नौ सौ प्लस जीरो जीरो प्लस आठ, ये होगा उनचालीस हजार नौ सौ आठ। अगला है चौथा पचास हजार प्लस दो हजार प्लस आठ सौ प्लस दस प्लस एक, ये होगा बावन हजार आठ सौ ग्यारह। अगला पांचवा अस्सी हजार plus zero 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 plus zero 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 plus zero zero plus आठ, ये होगा अस्सी हजार आठ। तो विद्यार्थियों ये था तीसरा सवाल। चलिए आगे बढ़ते हैं। विद्यार्थियों अगला सवाल है चौथा, नीचे दी गई संख्याओं में छह व दो का स्थानीय मान लिखिए। इन संख्याओं में हमें छह व दो का स्थानीय मान लिखना है। जहां छह है उसका स्थानीय मान लिखना है, जहां दो है उसका स्थानीय मान लिखना है। पहला है अट्ठाईस हजार पांच सौ छह, इसमें इस छह का स्थानीय मान छह इकाई पर है, इसका स्थानीय मान होगा छह। और यहाँ दो, ये दस हजार पर, इसका स्थानीय मान होगा बीस हजार। दो लिख के चार जीरो लगा देंगे, बीस हजार।
दूसरा छत्तीस हजार दो सौ पैंसठ, इसमें ये छह दहाई पर है, स्थानीय मान होगा साठ, छह लिख के एक जीरो लगा देंगे। ये दो सैकड़ा पर है तो दो लिख करके दो जीरो लगा देंगे दो सौ। यह छह हजार पर है तो यहाँ छह लिख के तीन जीरो लगा देंगे तो इसका स्थानीय मान होगा छह हजार। तीसरा बावन हजार दो सौ छियासठ, ये वाला छह इकाई पर है, इसका स्थानीय मान होगा छह। ये वाला छह दहाई पर है तो छह लिख के एक जीरो लगा देंगे, इसका स्थानीय मान होगा साठ। ये वाला दो सैकड़ा पर है तो इसका स्थानीय मान होगा दो सौ, दो लिख के दो जीरो लगा देंगे। ये वाला दो हजार के स्थान पर है, इसका स्थानीय मान होगा दो हजार, दो लिख के तीन जीरो लगा देंगे दो हजार। अगला चौथा उनहत्तर हजार दो सौ बयालीस, ये वाला दो इकाई पर है, इसका स्थानीय मान दो। ये वाला दो सैकड़ा के स्थान पर है, इसका स्थानीय मान होगा दो सौ, दो लिख के दो जीरो लगा देंगे। ये वाला छह दस हजार के स्थान पर है, इसका स्थानीय मान होगा साठ हजार, छह लिख के चार जीरो लगा देंगे। अगला पांचवा बयासी हजार पांच सौ तिरसठ, यह वाला छह दहाई पर है, इसका स्थानीय मान होगा साठ। यह वाला दो हजार के स्थान पर है, इसका स्थानीय मान होगा दो हजार। यह था चौथा सवाल। आइए आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर पांच, नीचे दी गई संख्याओं के बीच बड़ा छोटा बराबर में से उपयुक्त चिन्ह लगाएं। जिस तरफ बड़ी संख्या हो उस तरफ खुला मुंह रखना है, जिस तरफ छोटी संख्या हो उस तरफ बंद मुंह रखना है और दोनों तरफ बराबर हो तो बराबर का चिन्ह लगाना है। पहला है दो हजार नौ सौ उन्यासी, यहाँ है दो हजार नौ सौ बत्तीस, तो यहाँ ये वाली संख्या बड़ी है, ये छोटी है, तो ये वाला चिन्ह लगेगा। दूसरा पांच हजार चार सौ तेईस, पांच हजार चार सौ बत्तीस, ये छोटी है यह बड़ी है, यहाँ ये वाला चिन्ह लगेगा। तीसरा आठ हजार नौ सौ बावन, आठ हजार नौ सौ बावन दोनों तरफ बराबर है तो बराबर का चिन्ह लगेगा। चौथा छह हजार आठ सौ पचास, छह हजार आठ सौ बावन, यह बड़ी है, ये वाली छोटी संख्या है, तो यहाँ ये वाला चिन्ह लगेगा। पांचवा तीन हजार छह सौ पिचहत्तर, तीन हजार छह सौ पिचहत्तर दोनों तरफ बराबर है, तो यहाँ बराबर का चिन्ह लगेगा। छठा नौ हजार आठ सौ इक्कीस, नौ हजार सात सौ निन्यानवे, यह बड़ी है यह छोटी है, तो यहाँ ये वाला चिन्ह लगेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
विद्यार्थियों, अगला सवाल है सवाल नंबर छह, नीचे दी गई संख्याओं को छोटे से बड़े के क्रम में लिखिए। अब इन संख्याओं को छोटे से बड़े यानी आरोही क्रम में लिखना है। पहला है छब्बीस हजार आठ सौ छियासी, सैंतीस हजार सात सौ पच्चीस, तीस हजार आठ सौ चालीस, पच्चीस हजार नौ सौ पिचहत्तर, चालीस हजार इक्कीस। अब इनमें सबसे छोटी संख्या को सबसे पहले लिखेंगे, तो इसमें सबसे छोटी संख्या है पच्चीस हजार नौ सौ पिचहत्तर, लिखेंगे पच्चीस हजार नौ सौ पिचहत्तर। यहाँ हम हल लिख देते हैं पच्चीस हजार नौ सौ पिचहत्तर। इसके बाद में इससे बड़ी संख्या लिखेंगे तो वह है यह वाली छब्बीस हजार आठ सौ छियासी। अब इससे बड़ी संख्या लिखेंगे यह वाली तीस हजार आठ सौ चालीस। अब इससे बड़ी संख्या है ये वाली सैंतीस हजार सात सौ पच्चीस और इससे बड़ी संख्या है ये वाली चालीस हजार इक्कीस। तो ये छोटे से बड़े क्रम में लिखा। दूसरा है उनसठ हजार तीन सौ सात, तिरपन हजार नौ सौ सात, उनसठ हजार सात सौ तीन, सत्तावन हजार उनचालीस, सत्तावन हजार नौ सौ तीन। अब इनमें सबसे छोटी संख्या को सबसे पहले लिखेंगे, तो इनमें सबसे छोटी संख्या को सबसे पहले, तो इनमें सबसे छोटी संख्या कौन सी है? तो इनमें सबसे छोटी संख्या है देखिए तिरपन हजार नौ सौ सात, ये वाली, तो इसे लिखेंगे तिरपन हजार नौ सौ सात। इससे बड़ी संख्या वह है सत्तावन हजार उनचालीस, सत्तावन हजार उनचालीस। इससे बड़ी संख्या है सत्तावन हजार नौ सौ तीन, सत्तावन हजार नौ सौ तीन। इससे बड़ी संख्या लिखेंगे उनसठ हजार तीन सौ सात, उनसठ हजार तीन सौ सात और इससे बड़ी संख्या है उनसठ हजार सात सौ तीन, उनसठ हजार सात सौ तीन। तो ये छोटे से बड़े के क्रम में लिखा। अगला तीसरा, इन संख्या को भी लिखेंगे चौहत्तर हजार चार सौ तैयलीस, चौहत्तर हजार चार सौ चौंतीस, चौहत्तर हजार तीन सौ चौवालीस, सतहत्तर हजार चार सौ चौवालीस, सतहत्तर हजार पाँच सौ पचपन। अब इनमें सबसे छोटी संख्या को सबसे पहले लिखेंगे, तो इनमें सबसे छोटी संख्या है चौहत्तर हजार तीन सौ चौवालीस, तो लिखेंगे हम, हल करेंगे चौहत्तर हजार तीन सौ चौवालीस। इससे बड़ी संख्या है ये वाली, ये वाली चौहत्तर हजार चार सौ चौंतीस और इससे बड़ी संख्या है ये वाली चौहत्तर हजार चार सौ तैयलीस। इससे बड़ी संख्या है यह वाली सतहत्तर हजार चार सौ चौवालीस और इससे बड़ी संख्या यह वाली सतहत्तर हजार पाँच सौ पिचपन। ये हमने छोटे से बड़े के क्रम में लिखा। अगला सवाल सवाल नंबर सात, नीचे दी गई संख्याओं को बड़े से छोटे के क्रम में लिखिए। अब इन संख्याओं को बड़े से छोटे के क्रम में लिखना है, यानी अवरोही क्रम में लिखना है। पहला है इकतालीस हजार पांच सौ पच्चीस, इक्यावन हजार चार सौ पच्चीस, चौंतीस हजार एक सौ बावन, बयालीस हजार तीन सौ पच्चीस, पचास हजार नौ सौ पच्चीस। अब इनमें सबसे बड़ी संख्या को पहले लिखेंगे, फिर छोटी, फिर छोटी, इस प्रकार से बड़े से छोटे क्रम में लिखेंगे। तो सबसे बड़ी संख्या है यह वाली इक्यावन हजार चार सौ पच्चीस, इससे छोटी है यह वाली पचास हजार नौ सौ पच्चीस, इससे छोटी है यह वाली बयालीस हजार तीन सौ पच्चीस, इससे छोटी है यह वाली इकतालीस हजार पाँच सौ पच्चीस और इससे छोटी है यह वाली चौंतीस हजार एक सौ बावन। अगला है दूसरा छियासी हजार सड़सठ, इक्यासी हजार तीन सौ सोलह, पिचासी हजार बत्तीस, बयासी हजार पाँच सौ ग्यारह, इक्यासी हजार एक सौ चौवन। इनमें सबसे बड़ी संख्या को पहले लिखेंगे, फिर छोटी, फिर छोटी। तो सबसे बड़ी संख्या यह वाली है छियासी हजार सड़सठ, इससे छोटी संख्या है यह वाली पिचासी हजार बत्तीस, इससे छोटी संख्या है यह वाली बयासी हजार पाँच सौ ग्यारह, इससे छोटी संख्या है ये वाली इक्यासी हजार तीन सौ सोलह और इससे छोटी है ये वाली इक्यासी हजार एक सौ चौवन। अगला सवाल तीसरा, छिहत्तर हजार पाँच सौ तैंतालीस, तिहत्तर हजार चार सौ छप्पन, चौहत्तर हजार तीन सौ छप्पन, छिहत्तर हजार चार सौ पैंतीस, चौहत्तर हजार छह सौ तिरपन। इनको भी बड़े से छोटे क्रम में लिखेंगे। इनमें सबसे बड़ी संख्या है छिहत्तर हजार पाँच सौ तैंतालीस, हल करेंगे छिहत्तर हजार पाँच सौ तैंतालीस, इससे छोटी संख्या है ये वाली छिहत्तर हजार चार सौ पैंतीस, इससे छोटी संख्या है ये वाली चौहत्तर हजार छह सौ तिरपन, इससे छोटी संख्या है ये वाली चौहत्तर हजार तीन सौ छप्पन और इससे छोटी ये वाली तिहत्तर हजार चार सौ छप्पन। तो इस प्रकार से हमने बड़े से छोटे के क्रम में इन संख्याओं को लिखा। तो इस प्रकार से यह हमारा सातवां सवाल सोल्व हो चुका है। इस प्रकार से हमारी यह पूरी प्रश्नावली सोल्व हो चुकी है।
तो विद्यार्थियों, आज की क्लास में हमने गणित कक्षा पांच में प्रश्नावली एक में सभी सवाल, सवाल नंबर एक से सवाल नंबर सात तक सभी को हल किया। आप भी इन सवालों को समझते हुए हल कीजिए और नियमित गणित में अभ्यास जरूर कीजिए, क्योंकि गणित में हम जितना ज्यादा अभ्यास करेंगे उतना हम गणित में बेहतर बन पाएंगे। तो विद्यार्थियों, उम्मीद करता हूं कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ऑल नोटिफिकेशन के लिए दबाइए ताकि आप तक हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच पाए। आप अधिक से अधिक साथियों, विद्यार्थियों, मित्रों तक हमारे वीडियो शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं अगली क्लास में नए वीडियो नए कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.